Dada Ji Ka Safar, केवल पढ़ने के लिए ओनली फॉर रीडिंग
दादाजी आ गए, दादाजी आ गए।
बोलते हुए सोनम और विहान कूदने लगे। दादाजी ने गाड़ी से अटैची उतारकर एक तरफ़ रखी। एक बड़ा सा डिब्बा उठाया और बोले,
देखो, मैं तुम्हारे लिए जयपुर से क्या लाया हूँ।
दादाजी ने डिब्बा दिखाते हुए बोला, उस पर लिखा था, नाची कठपुतली। दादाजी ने कठपुतलियाँ निकाली।
लो भाई, यह राजा, यह रानी, ये अंगरक्षक और
सोनम बोली,
ये शेष इनके नौकर चाकर हैं क्या दादू? ये कैसे चलती हैं? कौन नचाता है इन्हें?
दादू हंसने लगे।
<laughs> बैठो, बताता हूँ। मेरा होटल चोखी ढाणी के सामने था। वहाँ घुसते ही देखा कि कठपुतली वाला लोगों को कठपुतली नचा नचा कर राजा रानी की कहानियाँ बड़े रोचक ढंग से सुना रहा है। मैंने उससे कुछ कठपुतलियाँ तुम्हारे लिए ले लीं।
विहान बोला,
दादाजी, जयपुर के बारे में कुछ बताइए।
दादू ने कहा।
बच्चों, इस शहर को गुलाबी नगर भी कहते हैं। वहाँ का जंतर मंतर देखोगे तो दिल्ली का जंतर मंतर भूल जाओगे, यह बहुत बड़ा है।
सोनम बोली,
दादू, मैं तो हवा महल, सिटी पैलेस, बिड़ला तारामंडल, जयगढ़ दुर्ग और आमेर का किला देखना चाहती हूँ।
अरे, तुमने कैसे जाना ये सब जयपुर में है?
दादू ने पूछा।
दादू, इसने गूगल में खोजा है।
विहान ने बताया।
शाबाश, अच्छी बात है कि इसने जानकारी हासिल करने की कोशिश की।
सोनम बोली,
दादू, अगली बार हम भी आपके साथ जयपुर चलेंगे।
मम्मी मुस्काई और मम्मी सहित सोनम और विहान जयपुर कार्यक्रम की कल्पना में खो गए। दादाजी उठकर नहाने चल दिए। संकलित।